प्रिय मित्रों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Study with Pradeep पे। बड़े दिनों के इंतजार करने के बाद आपके लिए एक महत्वपूर्ण सूचना लेकर के हम फिर आपके बीच में उपस्थित हैं। Lt grade vacancy latest update. इसके पहले हमने एक वीडियो बनाया था, लेकिन किसी कारण से वह वीडियो 30 सेकंड में ही कट गया था। आप लोगों का बड़ा विरोध हुआ था, तो हम उस विरोध के लिए क्षमा चाहते हैं और उस वीडियो के लिए भी क्षमा चाहते हैं। वो 30 सेकंड में ही वीडियो किसी कारण से कट गया था। हम उसमें सेट कर रहे थे प्रीमियर कैसे सेट किया जाता है। एक जानकारी हम आपके साथ अभी शेयर करेंगे इसी वीडियो में आगे, तो हम बताएंगे आपको कैसा क्यों हुआ था, तो वो भी हम जानकारी आपको बताने वाले हैं। उसके पहले कॉमन जानकारियाँ यहाँ पे Lt grade की vacancy आपकी आने वाली है, लेटेस्ट अपडेट हम आपको बताने वाले हैं क्या है इसके बारे में पूरी सूचना वह भी बताएंगे। जो मित्र पहली बार देने जा रहे हैं उनके लिए योग्यता, उम्र, पदों की संख्या कितनी हो सकती है, पेपर पैटर्न क्या होता है, ठीक है, रिक्वायरमेंट कितने, recruitment कितने हैं और उसके बाद यहाँ पे संभावित परीक्षा तिथि क्या हो सकती है, इन सभी मुद्दों पे चर्चा करने वाले हैं इस वीडियो के माध्यम से। वीडियो स्टार्ट करें उसके पहले एक छोटी सी कोटेशन यहाँ पे आप ही में से किसी सब्सक्राइबर मित्र ने भेजा है और ये जो है प्रत्येक दिन हमें कुछ न कुछ मोटिवेशन भेजते रहते हैं। बहुत अच्छा लगता है कि आप लोगों के द्वारा जो भेजा जाता है बहुत उत्साह मिलता है और आज हमने वहाँ से एक कोटेशन शामिल किया है, अच्छा लगा इसलिए शामिल कर लिए हैं। हमने उनसे इजाज़त तो नहीं ली, लेकिन उम्मीद है कि उनको भी अच्छा लगेगा अगर देखेंगे तो। तो यहाँ पे देखें, आईने का जीना भी लाजवाब है, आईने का जीना भी लाजवाब है, स्वागत सभी का करता है लेकिन संग्रह किसी का नहीं करता है। स्वागत सभी का करता है लेकिन संग्रह किसी का नहीं करता है। कहने का सीधा सा अर्थ है कि आप अपने आप को इस प्रकार बनाइए कि आप हर एक व्यक्ति के लिए उत्तम हो सकें, लेकिन किसी व्यक्ति के लिए बोझ ना बने। ठीक है, आप सबके लिए उत्तम हो, सबके लिए आप जिम्मेदार हो, आपका विश्वास सबके प्रति हो, सबका विश्वास आपके प्रति हो, लेकिन आप किसी के ऊपर का सरदर्द ना बने, किसी के ऊपर बोझ ना बने। ये जीवन का सबसे मूल उद्देश्य आपको रखना चाहिए। इसी कड़ी में कि आप अपने जीवन को उत्तम श्रेणी की तरफ ले जाएं, उसी श्रेणी में आपके लिए एक शिक्षक बनने का बेहतरीन मौका Lt grade शिक्षक में मिलने वाला है। आपको बता दें कि बोर्ड के माध्यम से जो हमारा उत्तर, उत्तर प्रदेश या लोक सेवा संघ उत्तर प्रदेश है, ठीक है, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग है, उसके माध्यम से बताया गया था कि जुलाई के महीने में आपका पेपर कराया जाएगा। तो एक बड़ी जानकारी जो हम पहले ही ओपन कर देते हैं कि आपका संभावित परीक्षा तिथि कब होगी। जुलाई के महीने में उसने कई बार ये बात कही कि जुलाई के महीने में हम एलटी का पेपर कराएंगे। ठीक है, अब ये बड़ी जानकारी है कि फॉर्म आपका अप्रैल के पहले सप्ताह में या मार्च के लास्ट सप्ताह में, यानी अप्रैल में आप मान चलिए कि अप्रैल के फर्स्ट वीक में आपका vacancy आने वाली। ये भी दूसरी जानकारी आपको मिल गई। vacancy जो है अप्रैल के फर्स्ट सप्ताह में आप हंड्रेड परसेंट मान लीजिए कि आपको फॉर्म भरने का मौका मिलेगा। जुलाई में आपका पेपर होगा। अब जुलाई में किस तिथि पे होगा, किसी संडे को होगा, क्योंकि जितने संडे हैं सबको उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने अपना रिजर्व कर रखा है, तो उसी में से किसी संडे को आपका एलटी का पेपर होने वाला। और अगर एलटी का पेपर जुलाई में हो जाता तो दिसंबर तक आपका नियुक्ति पत्र भी आपके हाथ में होगा, यानी दो हज़ार बाईस बीतते बीतते आप एक उत्तम श्रेणी में आ जाएंगे और एलटी शिक्षक कहलाने लगेंगे। अब बात करते हैं पद कितने आ सकते हैं। पदों की जो बात है लगातार ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो रही है, लेकिन मिनिमम जो पदों की संख्या है वो मान चलिए कि मे-, मेरे अकॉर्डिंग जहां तक मैं बता रहा हूं, संभावित ही बता रहा हूं, 2000 से लेकर के 3000 के बीच में हो सकती है। हालांकि कुछ लोगों का कहना सिर्फ 800 पद आएंगे, लेकिन मुझे ऐसा नहीं लगता। 2000 के नियर अबाउट आपके पद आने वाले हैं, चूंकि और सब्जेक्ट हैं तो 2000 से ज़्यादा पद हो सकते हैं, उससे कम पद होने की संभावना बेहद कम है। ठीक है, तो आपका जो पद है वो संख्या हो सकती है 2000 से प्लस। योग्यता आप सबको पता है कि अपने सब्जेक्ट के साथ आप ग्रेजुएट हों और ग्रेजुएट होने के साथ साथ आपको बीएड पास होना चाहिए। योग्यता में जो है आप अपने सब्जेक्ट के साथ ग्रेजुएट किए हों और बीएड पास होने चाहिए। उम्र की बात करें तो अट-, जो है उम्र आपकी 21 वर्ष से लेकर के 40 वर्ष उम्र रखी गई और उसके बाद आपको छूट भी दी गई है। जो लोग जनरल, उम, ओबीसी, एससी, एसटी के कैंडिडेट हैं उन्हें छूट दी गई, जो छूट नियमतः चलती रहती है वो छूट उनको मिली है। पेपर पैटर्न में 120 क्वेश्चन आपके सब्जेक्ट का होता है, 30 क्वेश्चन करंट अफेयर्स, जीके, जीएस इत्यादि से होता है। जो लोग बायोलॉजी के हैं उनके लिए 120 क्वेश्चन के लिए भी स्वागत है और 30 क्वेश्चन के लिए भी स्वागत है। लेकिन जो मित्र हमारे बायोलॉजी से नहीं है वो उन सभी सखा सखी को यहाँ से हम बता दें कि उनके लिए हम 130 जो 120 क्वेश्चन उस पर तो हम कुछ नहीं मदद कर सकते। बायोलॉजी वाले होंगे तो हम बहुत मदद करेंगे, लेकिन अगर बायोलॉजी वाले नहीं हैं तो उनके लिए हम सिर्फ 30 प्रश्नों पे सभी मित्रों के लिए, सभी सखा सखी के लिए हम 30 प्रश्नों पे काम करने वाले हैं और 30 प्रश्नों में से हम गारंटी के साथ कह रहे हैं कि आपको 20 से 22 प्रश्न पाने का मौका मिल जाएगा। ठीक है, इससे ज़्यादा की हम बात भी नहीं करेंगे, 20-22 क्वेश्चन हम आपका सही करा सकते हैं। यानी आप निश्चिंत होकर के उस सेगमेंट का हमारे साथ जुड़िए और लाभ लीजिएगा, आपको लाभ मिलेगा। 20 से 22 क्वेश्चन का आपको अनुमान हम दे रहे हैं, 20-22 क्वेश्चन आपका सही हो जाएगा। और सब्जेक्ट अगर बायोलॉजी के हैं तो बायोलॉजी में मान चलिए कि अगर आप हमारे साथ जुड़ते हैं तो आपको पूरा लाभ मिलेगा। अलग-अलग सीरीज के माध्यम से हम आपको बहुत सारी चीज़ें प्रदान करने वाले हैं जो कि निःशुल्क होगा, आपको निश्चिंत रहने की आवश्यकता है। और यहाँ पे और कोई जानकारी छूटी नहीं? नहीं। हाँ, कुछ लोगों का ये कहना था कि जो ई डब्ल्यू एस वाले हैं उन्हें क्या उम्र में छूट मिलेगी, तो मेरे, मेरे प्यारे मित्रों आपको बता दें कि ऐसा कुछ भी नहीं, ये सिर्फ अफवाह बनाया जा रहा है। अलग-अलग वीडियोज में व्यू पाने का एक तरीका है और उसमें लिख दिया गया कि 5 साल की छूट, 3 साल की छूट, ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ, मांग की जा रही, लेकिन अभी किसी को कोई छूट देने की आस-, आयोग की तरफ से कोई भी निर्णय नहीं लिया गया है, तो ये चीज़ आप जानते रहें। सिलेबस पैटर्न सारी चीज़ें आपकी ओपन हो जाएंगी, पेपर ऑफलाइन होता है और यहाँ पे मुझे नहीं लगता कोई और जानकारी छूट रही है। कम्बिनेशन का कुछ चक्कर होगा, कम्बिनेशन का मैटर आएगा, जैसे कि बायोलॉजी केमिस्ट्री लेकर के, ठीक है, उसके बाद अगर जाएंगे तो इतिहास भूगोल लेकर के, वहाँ पे हिंदी संस्कृत को लेकर के एक कम्बिनेशन का कुछ चक्कर आएगा, तो वो जब आयोग की लिस्ट आएगी तो उसमें हम लोग चेक कर लेंगे कम्बिनेशन में क्या दिक्कत है। क्योंकि अगर आप सब्जेक्ट की तैयारी करते हैं, मेरा मानना है कि सब्जेक्ट की तैयारी करेंगे तो Tgt pgt की भी vacancy आने वाली, तो वहाँ पे भी आपको मदद करेगा। अगर आपका कम्बिनेशन मान लेते हैं बाय the way नहीं सेट होता तो।
तो आप अपनी तैयारी करते रहिए। और भी कोई अगर जानकारी ही जानना चाहते हैं, अगर आपको कोई दिक्कत है तो आप इस नंबर पे व्हाट्सएप करके कॉल करके हमसे जानकारी ले लीजिएगा। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप व्हाट्सएप करें, हम कोशिश करेंगे कि आपको उसकी रिप्लाई ज़रूर करेंगे और अब कुछ समय बाद टाइम लग सकता है लेकिन रिप्लाई करेंगे और हम आपको उसके बारे में जानकारी प्रदान कर देंगे। तो फिर हम आपसे विदा लेना चाहते हैं, फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद।